आज में जो पोधा दिखा रहा हूं दिखाने जा रहा हूं यह बहुत ही प्रफिटेवल है आप इसे बहुत अच्छे से कमाई कर सकते हैं अज़र करके आप अच्छे से पैसा प्राप्त कर सकते हैं यह आपका जो पोधा है यह आट सो से ले करके एक गचार रुपे बारा सोगे प्रत किये रूमें बिखता है जी यहां इस पोधे का नाम है अंजीर का आप लोग इसकी खेती करिए और बहुत ज़्यादा लाप राप किरिए देख लीजिए मैं भी सिर्फ दो पोधे लगा जाँ हूं देख ली छोटा सा पोधा फला गया इसमें बहुत थी अच्छा पोधा होता है और बहुत ज़्यादा कमाई कर सकते हैं आप सभी अब लोग ये पोधे से लगवद 25 किजी प्रतवर्स पा सकते हैं लेगर जी छोटा सा पोधा है और पल ले रहा है नहीं आपट कैने इसे संसार का सबसे मीठा फ़ल भी बोला गया इसमें चैनी की मात्रा चिए है से यो क्रछा सी क्रतिशत होता है अ संसार से मिठा फ़ल होता है कि ऑल इसकी ख्येती के लिए किसी भी चल्वाएं मिश्केथि कर सकते हैं को कि बहुत जगा इसका वो नहीं है कि आपने हाँ पर करेंगे तभी होगा इसमें आप लोग दो तीन के जी तक लग सड़े गुबर दे देंगे और थोड़ा बहुत पानी के सचाहि करेंगे एक या दो सचाहि बहुत है क्रिस्प में गर्मी में आपका त्यार हो जाएगा कि अपने उसकी कटिंग को जदा जदा लगा सकते हैं कि अगर वीच से लगाएंगे तो यह लगभव दीन से चार सान फलेगा और कटिंग लगाएंगे तो थोड़ा पड़ा होगा इतने फॉल ने लगए देख लिजी कटिंग से ही लगा रहा है इस अंजीर से आप लोग को काफी सारे फायदे होंगे डैपटीज में जदा फायदा होता है पुटा सेमस में चलका सा मिलता है और अधियाद में भी आपको बहुत जदा इससे फायदा होता है इसका पूरा का पूरा इसका पूरा का पूरा चलका बीज गुद्य सहीद खाय जाता है इसके पके हुए फल में 22 प्रतिसत और सूखे फल में 22 प्रतिसत चीनी की मात्रा पाई जाती है इसिलेए इसको पूच जड़ा मिएटा फल और जिसकर अगुमों बगता है और इसके फल को टुकड़े करके पीश कर दोते और चेनी के साथ कहते हैं इसका मुरब्बा भी बनता है यह कब्जी को दूर करता है इससे बहुत सारे लाफ है आप लोग इसका खेती कीजिए बहुत सारा लाफ पाईए देख लिए हमने दो पौदे लगाया हुआ है अभी और अभी और जाता लगाएंगी इसको कि इससे समंद्दित कोई भी जान करें चाहिए ताब कमेंट करें आप लोग को सारे जान करें दीजाएगी और हमारे चैनल अगर सब्सक्राइब करते हैं ता आपको खेती की नए नहीं ट्रिक और किसमें फायदा है सब बता जाएगा आप लोग शेयर भी करें और और सब वीडियो दिया जाएगा आपके इंचीर से सम्मद्दित कोई भी जान करें चाहिए तो कमेंट करें धन्यवाद दुए फर्मास मियानी के लिए धन्यवाद